नमस्कार, मैं ममता जानी BMC News Live में आपका स्वागत करती हूँ आज के हिंदी समाचारों के प्रायोजग है अर्हिलाल होस्पिटल एंड मेडिकल सेंटर समाचार विस्तार से 24 चुलाई Crown Prince और प्रदान मंत्री His Royal Highness Prince Salman bin Hammad Dal Khalifa ने आज Tunisya के गंडराज्यक के राश्ट्रपती महा महीम के सयद को बधाई संदेश पेजा Tunisya का गनतंत्र दिवस महा महीम Crown Prince और प्रदान मंत्री ने Tunisya के प्रदान मंत्री महा महीम हमद हचानी को एक समान केवल भेजा 24 शुलाई उद्योग और वानीचिय मंत्री अब्दुल बिन अदेल फक्रों ने बाहरीन SME Development Society के अधियक्स एहमद अल सोलम के साथ मुलाकात की बेठक में लगू और मध्यम उद्योग क्षेत्र के विकास की समिक्षा की गई उन्होंने बाहरीन सामराज्य में SME क्षेत्र से सबंदित विशयो और इन क्षेत्र को समर्थन और मजबूत करने के प्रयासों पर चर्चा की बिहार में अब कोई अपरादी किसी परिक्षा का पेपर लिग करने से पहले कम से कम दस बार सोचेगा नितिश कुमार सरकार ने अब पेपर लिग को बेहत गंबिरता से लेते हुए एक नया कानून बना दिया है इस कानून के तहट पेपर लिग करने वालों पर भारी जुर्माने के साथ साथ सजा भी प्रावधान है बिहार के विधान सभा में एंटी पेपर लिग परिक्षा अनुसुचित साथन के साथ हो गए इस विधायक के पास होने से बाद अब राज्य में किसी भी परिक्षा के प्रश्न पत्र लिग करने वाली को कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी इसमें दस साल की सजा और एक करोड जुरुमाना के अलावा दोश्यों की संपती जब्त करने का भी प्रावधान है दिले से आए सुत्रों के अनुसार एक बार फिर नेपाल और काटमंडू में त्रिबुवन अंतरास्ट्रिय हवाय अड़े के रनवे पर एक विमान क्रेस्ट हो गया इस विमान क्रेस्ट में 18 लोग की मोथ हो गई नेपाल में सबसे भीशन विमान हास्सा साल 1992 में हुआ था जिसमें 167 लोग की मोथ हो गई थी साल 1992 में पाकिस्तान इंटरनेशनल एरलाइन्स के एक विमान ने काटमंडू में उतारने की कोशिस की थी लेकिन ऐसा हो नहीं सका और हास्सा हो गया त्रिबुवन एरपोर्ट पर विमान क्रेश की एक लंबी लिस्ट है आखिर त्रिबुवन एरपोर्ट पर इतने विमान क्रेश क्यूं होते है क्या त्रिबुवन एरपोर्ट एरपोर्ट के रनवे में कोई दिक्कत है आगे बढ़ने से पहले हम लेते एक छोटा सा ब्रेक और मिलते हैं कुछ खास ख़बरों के साथ हुआ है ओक तर प्राइब अपड़ च्रेक फ्रोग बांटार भी चर्णी यर-ोल्ड मेगा अ्मट्रमाट बेडरी प्रेस तेस्टी एंफ विज जिए तेस्ट वड़ IN तौरिफ रस, स्विटेद्ट बेड़ थे घ्ल रस स पुझ रसे, ख। रस्ट विजदैबर, इस दिखनोंस निवारी दरी प्रॉक्त श्राशरी और शूर्श इच्वेल गौट्स दिए प्रॉट एव फ्रॉप्ड रह इस पार्व जवित चपरा प्ली अवार्व मग अचार्ण मेगा-मार्च मेगामा अंध मार्माँ भुग ज़ू को एख के चियर मुड्यकिक अगत करती हूं स्वागत करती हूं एक बार फिर से BMC News Live में और देखते हैं देश और दुन्या की कुछ खास खबरों की ओर एमदाबस्याई सुत्रों के अनुसार अदानी Green Energy Limited ने वुधवार को कहा कि कंप्री ने गुजरात के खावडा में स्थित 30,000 MW क्षमता वाले दुन्या के सबसे बड़े रेवेन्योबल एनर्जी प्लांट के पहली 250 MW की पवन उर्जा क्षमता का संचालन शुरू कर दिया ह इसके साथ ही खावडा रेवेन्योबल एनर्जी प्लांट की कुल उर्जा उत्पादन ख्षमता 2250 MW हो गई है अदानी Green Energy के पास भारत में सबसे बड़ा ओप्रेशनल रेवेन्योबल एनर्जी पोट्फोल्यो है जिसका आकार 11,184 MW का है सिंगापूर 24 जुलाई बूदवार को सोने की किम्मतों में बड़ोत्री हुई निवेश अमेरिकी आर्थिक आंकडों का इंतिजार कर रहे है जो फेडरन डिजर्व की दर कटोक्ती के समय सीमा को प्रभावित कर सकते है 0650 GMT पर हालिया सोना 0.3% बढ़कर 2416.39 डॉलर प्रति आउस हो गया था अमेरिकी सोना वाइदा 0.4% बढ़कर 2416.10 डॉलर हो गया मनामा 24 सुलाई मोसम विज्यान निदेशा लई ने दिन के दोरान गर्म और रात के में आमतोर पर ठीक रहने का अनुमान लगाया है हवा मुख्य रूप से उत्तरी पस्चे मी दिसा में 10-15 नोट कभी कभी 15-20 नोट तक पहुँच जाती है जो रात भर में 5-10 नोट तक हो जाती है समुद्र की स्थिती 1-2 फीट अंदर और 3-5 फीट दूर तापमान अधिक्तम 45 सेल्शियस निउननतम 32 सेल्शियस आधरता अधिक्तम 70 परसंट निउननतम 10 परसंट इसी के साथ आज के समाचारी ही समाप्त होते हैं मैं ममता आपसे विदा लेती हूँ सब स्वस्त रहे मस्त रहे और बीमसी निउस लाइब के साथ आप सब को सुभरातरी सब भाखेर